दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज की पहली खबर में देखिए, डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव का बड़ा ऐलान, स्वास्थ्य विभाग में मिलेगी डेढ़ लाख नौकरियां। बड़ी खबर में देखिए, आज बिहार आने वाले हैं अमित शाह। दौरे से ठीक पहले सीमांचल में बांग्लादेशी घुसपैठियों के मुद्दे पर भाजपा के तेवर गरम। बड़ी खबर में देखिए, अक्टूबर महीने से बिहार में बालू खनन 28 जिलों में शुरू होगा काम। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में पुलिस अफसरों और जवानों की छुट्टियां कैंसिल, दुर्गा पूजा में सख्त सुरक्षा व्यवस्था करने को लेकर मुख्यालय ने जारी किया आदेश। तो आखिर क्या है पूरी खबर आपको विस्तार से बताएंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को प्यारा लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहली और बड़ी खबर से। आज की पहली खबर में देखिए, डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव का बड़ा ऐलान, स्वास्थ्य विभाग में मिलेगी डेढ़ लाख नौकरियां। जी हां, बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने आरजेडी राज्य परिषद की बैठक में कहा कि अब राजद में संगठन की भूमिका अहम होगी। उन्होंने मंत्रियों से कहा कि जिलों में अब जिला अध्यक्ष सबसे अधिक महत्वपूर्ण होंगे। विधायकों और मंत्रियों को जिला अध्यक्षों की राय की तवज्जो देनी होगी। जिलों में वे ही सब कुछ है। पार्टी के ढांचे में मंत्री और विधायक महज एक सदस्य, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। डिप्टी सीएम ने कहा है कि पार्टी के बैनर और पोस्टर पर राजद कार्यालय में संत रविदास और कबीर के चित्र लगाए। उन्होंने बताया कि अगले स्वास्थ्य विभाग में डेढ़ लाख नौकरियां दी जाएगी। बड़ी खबर में देखिए, आज बिहार आने वाले हैं अमित शाह। दौरे से ठीक पहले सीमांचल में बांग्लादेशी घुसपैठियों के मुद्दे पर भाजपा के तेवर गरम। जी हां, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह तेईस सितंबर को सीमांचल के दो दिवसीय दौरे पर पूर्णिया पहुंच रहे हैं। शुक्रवार को पूर्णिया के इंदिरा गांधी स्टेडियम में जन भावना रैली को गृह मंत्री संबोधित करेंगे, जबकि अगले दिन यानी चौबीस सितंबर को शनिवार को किशनगंज में दो अलग अलग बैठकों में शिरकत करेंगे। गृह मंत्री के आगमन से ठीक पहले भाजपा ने सीमांचल में बांग्लादेशी घुसपैठियों का मुद्दा उठाया है। गृह मंत्री के सीमांचल दौरे को कई मायनों में अहम माना जा रहा है। भाजपा अमित शाह के कार्यक्रम की तैयारी को अंतिम रूप देने में जुटी हुई है। गृह मंत्री के दौरे से पूर्व भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने बांग्लादेशी घुसपैठियों के मुद्दे को उठाया है। उन्होंने कहा कि सीमांचल में अनेक समस्या खड़ी हो रही है। कहा कि वैसे भी यहाँ सीमित रोजगार है, ऊपर से अगर घुसपैठ होता है तो स्वाभाविक है कि समस्याएं खड़ी होगी। वहीं शाहनवाज हुसैन ने भी बांग्लादेशी घुसपैठियों पर हमला बोला है और कहा कि विपक्षी दल अपने वोट बैंक के लिए ऐसे लोगों को तमाम सुविधाएं उपलब्ध कराते हैं। गृह मंत्री के दौरे से सीमांचल में घुसपैठियों को कड़ा संदेश मिला है। शाहनवाज हुसैन ने बुधवार को भागलपुर में पत्रकारों से बात कर रहे थे। इस रैली में कई जिलों के भाजपा कार्यकर्ता पहुंचेंगे। वहीं अमित शाह के कार्यक्रम को लेकर भाजपा के दिग्गज नेता लगातार जनसंपर्क भी कर रहे हैं। वहीं बड़ी खबर में देखिए, अमित शाह के सीमांचल दौरे पर तगड़ी सुरक्षा, किशनगंज में बूढ़ी काली मंदिर का घंटा और बल्ब भी चेक हुआ। जी हां, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पहली बार सीमांचल दौरे पर किशनगंज पहुंच रहे हैं। तेईस और चौबीस सितंबर को उनके आगमन को लेकर गुरुवार दिन भर पुलिस और प्रशासनिक अमला सुरक्षा तैयारियों को अंतिम रूप देने में लगा रहा। गृह मंत्री के सुरक्षा को लेकर दिल्ली से पहुंचे सुरक्षा अधिकारियों ने लोकल पुलिस के साथ हवाई अड्डा से एमजीएम गेस्ट हाउस और बूढ़ी काली मंदिर में उनके आगमन प्रस्थान का पूर्वाभ्यास किया गया। दर्जन गाड़ियों का काफिला के साथ सायरन बजाते हुए सुरक्षा का पूर्वाभ्यास किया गया। वहीं हवाई अड्डा से एमजीएम गेस्ट हाउस तक रिहर्सल के बाद केंद्रीय टीम का काफिला बूढ़ी काली मंदिर पहुंचा। सबसे पहले मंदिर के मुख्य द्वार का जायजा लिया गया, फिर एक गाड़ी को अंदर जाकर पूर्वाभ्यास किया गया। वहीं गृह मंत्री की गाड़ी को कहां रोकना है, कैसे उतारना है और मंदिर के अंदर किस सीढ़ी से होकर जाना है, सुरक्षा अधिकारियों ने मंदिर कमेटी के सदस्यों से जानकारी ली। काली मंदिर के आसपास की सुरक्षा व्यवस्था का बारीकी से निरीक्षण करने के बाद कुछ अधिकारी मंदिर में गए। वहां पुजारी से जानकारी ली गई कि गृह मंत्री को पूजा के लिए कहां पर बैठना है और पुजारी कहां बैठेंगे। इसके अलावा मंदिर के अंदर का जायजा लेने के बाद सुरक्षा अधिकारियों ने मंदिर कमेटी के सदस्यों को बताया कि जहां गृह मंत्री बैठेंगे वहां सिर के ऊपर कुछ नहीं होना चाहिए। मंदिर में लगे घंटा और रोशनी के लिए लगे बल्ब को भी सुरक्षा अधिकारियों ने साइड करने को कहा ताकि पूजा के दौरान गृह मंत्री के सिर से ऊपर घंटा या बल्ब न रहे। बड़ी खबर में देखिए, अमित शाह के पूर्णिया रैली में सीमांचल के नेताओं के पाला बदलने की चर्चा, तेजस्वी ओवैसी के गढ़ में हो सकता है बड़ा खेल। जी हां, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की बिहार के पूर्णिया में शुक्रवार को होने वाले रैली में सीमांचल के कुछ नेता पाला बदल सकते हैं। बिहार में सत्ता से बाहर होने के बाद बीजेपी का राज्य में पहला बड़ा कार्यक्रम होने जा रहा है। अमित शाह ने इसकी जगह मुस्लिम बहुमूल्य इलाके सीमांचल को चुनी है। इस क्षेत्र को तेजस्वी यादव की पार्टी आरजेडी और असदुद्दीन ओवैसी की एआईएमआई का गढ़ माना जाता है। शाह सीमांचल दौरे में बड़ा खेला कर सकते हैं। अमित शाह के शुक्रवार को पूर्णिया के रंगभूमि मैदान में रैली होनी है। इसमें सीमांचल के चारों जिलों के अलावा आसपास के अन्य इलाकों से भी बीजेपी के करीब डेढ़ से दो लाख कार्यकर्ता शामिल होंगे। सीएम नीतीश कुमार के पाला बदलने के बाद 2024 के चुनाव में बीजेपी ने बिहार के 40 में से 35 सीटों पर जीत का लक्ष्य रखा है। ऐसे में इस रैली को अहम माना जा रहा है। बड़ी खबर में देखिए, पीएफआई के खिलाफ एनआईए का सबसे बड़ा एक्शन, देश के ग्यारह राज्यों में एक साथ छापे मारे, 106 लोग गिरफ्तार। जी हां, एनआईए ने देश भर के ग्यारह राज्यों में पीएफआई के खिलाफ शिकंजा कसा है। टेरर फंडिंग और कैंपिंग चलाने के मामले में विभिन्न राज्यों में छापेमारी चल रही है। एनआईए, ईडी और राज्य पुलिस ने विभिन्न मामलों में अब तक 106 लोगों को गिरफ्तार किया है। एनआईए की टीम ने पीएफआई के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओएमएस सलाम और दिल्ली के अध्यक्ष परवेज अहमद को भी गिरफ्तार किया है। देश भर में पीएफआई के खिलाफ जारी रेड को लेकर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने एनएसए अजित डोभाल, गृह सचिव और एनआईए के डीजी के साथ बैठक भी की है। दरअसल एनआईए ने बिहार, यूपी, केरल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु समेत कई राज्यों में पीएफआई और उससे जुड़े ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। ग्यारह राज्यों में चल रही छापेमारी के दौरान ईडी, एनआईए और राज्यों की पुलिसों ने एक सौ छह लोगों को गिरफ्तार भी किया है। जांच एजेंसी ने सबसे अधिक केरल से 22 लोगों को गिरफ्तार किया है। वहीं महाराष्ट्र, कर्नाटक से 20-20, आंध्र प्रदेश से 5, असम से 9, दिल्ली से 3, मध्य प्रदेश से 4, पुडुचेरी से 3, तमिलनाडु से 10 और यूपी से 8 और राजस्थान से 2 लोगों को गिरफ्तार किया गया है।
बड़ी खबर में देखिए, अक्टूबर महीने से बिहार में बालू खनन 28 जिलों में शुरू होगा काम। जी हाँ, बिहार में बालू की कीमत भले ही आसमान छू रही हो, लेकिन अगले महीने से राज्य में इसकी किल्लत दूर हो जाएगी। दरअसल 31 सितंबर तक बालू के खनन पर एनजीटी के गाइडलाइन के मुताबिक रोक लगी हुई है, लेकिन अक्टूबर महीने से बालू खनन का काम शुरू हो जाएगा। बिहार के अट्ठाईस जिलों के तकरीबन नौ सौ बालू घाटों पर अक्टूबर से बालू खनन शुरू होगा। मई 2022 तक केवल 16 जिलों में करीब 435 बालू घाटों से ही बालू का खनन हो रहा था। अभी बालू खनन पर एनजीटी की रोक लगी है। इसके तहत इकतीस सितंबर तक बालू का खनन नहीं होना है। नदियों में तीन मीटर से अधिक की खुदाई नहीं हो सकेगी। सरकार ने खनन की सीमा तय कर दी है। इतना ही नहीं, नदियों के जलस्तर या तीन मीटर में जो कम होगा वही खनन की सीमा होगी। इसके अलावा 300 मीटर के दायरे में ही बालू का भंडारण कर सकेंगे। पाँच किलोमीटर के आगे बालू भंडारण के लिए उन्हें अलग से लाइसेंस नहीं लेना होगा। बंदोबस्तदारियों को भंडारण स्थल का जियो कोऑर्डिनेट के साथ भंडारण की मात्रा की ऑनलाइन पोर्टल पर जानकारी भी देनी होगी। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में पुलिस अफसरों और जवानों की छुट्टियां कैंसिल, दुर्गा पूजा में सख्त सुरक्षा व्यवस्था करने को लेकर मुख्यालय ने जारी किया आदेश। जी हाँ, बिहार में पुलिस अफसर और जवानों की छुट्टियां कैंसिल कर दी गई है। इस बारे में एक आदेश बिहार पुलिस मुख्यालय की ओर से जारी किया गया है। मुख्यालय का यह आदेश राज्य के सभी जिला पुलिस के साथ ही राजकीय rail police, CID special branch, आर्थिक अपराध इकाई, ATS, STF training centre Dumraon, CTS Simultala, CTS Nathnagar Bhagalpur और बीएसएपी नौ जमालपुर के लिए होगा। इस संबंध में इन सभी के प्रमुखों को मुख्यालय की ओर से आदेश का एक लेटर भी भेजा गया है। दरअसल पुलिस अफसरों और जवानों की छुट्टियां को कैंसिल किए जाने की यह व्यवस्था विशेष तौर पर तेरह दिनों के लिए की गई है। छब्बीस सितंबर से नवरात्र की शुरुआत हो रही है। बिहार पुलिस मुख्यालय ने दुर्गा पूजा को ध्यान में रख कर यह कदम उठाया है। पूजा के दौरान राज्य के अंदर लॉ एंड ऑर्डर और सांप्रदायिक सद्भाव बनाए रखना पुलिस के लिए सबसे बड़ा चैलेंज है। मुख्यालय चाहता है कि शांत और खुशी वाले माहौल में दुर्गा पूजा संपन्न हो, इसके लिए अफसरों और जवानों की छुट्टियों को कैंसिल किया गया है। बड़ी खबर में देखिए, पच्चीस सितंबर को सोनिया से मिलेंगे नीतीश और लालू, 2024 की विपक्षी एकजुटता का रोड मैप बनेगा। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव 25 सितंबर को कांग्रेस के अध्यक्ष सोनिया गांधी से दिल्ली में मुलाकात करेंगे। पच्चीस को शाम छह बजे सोनिया गांधी दोनों नेताओं से मिलेंगे और देश भर के विपक्षी दलों को एक मंच पर लाने की चल रही कोशिश को और प्रभावी बनाने की बात करेंगे। बता दें कि नीतीश कुमार विपक्ष को एक मंच पर लाने की कवायद को लेकर दिल्ली में पाँच से सात सितंबर तक थे। इसी बीच वे कांग्रेस नेता राहुल गांधी, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल समेत विभिन्न दलों के शीर्ष नेताओं से विपक्ष को एकजुट करने की बात की थी। तब सोनिया गांधी विदेश में थे, जिस कारण उनसे इस मुलाकात नहीं हो सकी थी। बड़ी खबर में देखिए, पटना और सारण जिले में शिक्षक नियोजन छठवें चरण के काउंसलिंग का नया शेड्यूल हुआ जारी। जी हाँ, शिक्षा विभाग बिहार सरकार पटना ने शिक्षक नियोजन जिन जिलों में छठवें चरण की शिक्षक नियोजन प्रक्रिया निर्धारित शेड्यूल में पूरी नहीं की जा सकी है, उन जिलों के लिए नया काउंसलिंग शेड्यूल जारी किया गया है। बिहार शिक्षक भर्ती छठवें चरण के नियोजन में शेष रह गए अभ्यर्थी अब संबंधित काउंसलिंग सेंटरों में उन्नीस सितंबर से उनतीस सितंबर दो तक आवेदन कर सकेंगे। आवेदन के आधार पर पहली प्रोविजनल मेगा सूची तेरह अक्टूबर 2022 को जारी की जाएगी। मेगा सूची पर आपत्तियों को निराकरण की अंतिम तिथि 2 नवंबर 2022 निर्धारित की गई है। बड़ी खबर में देखिए, नीतीश कुमार का बड़ा फैसला, बिहार में सरकारी कर्मियों को इस माह छब्बीस को मिलेगा वेतन। जी राज्य सरकार प्रदेश के चार लाख से अधिक राज्य कर्मियों को इस बार दशहरा और अन्य पर्व को देखते हुए 26 सितंबर से ही वेतन का भुगतान शुरू कर दिया जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के निर्देश पर वित्त विभाग ने यह फैसला लिया है। अब तक माह के अंतिम कार्य दिवस पर वेतन भुगतान होता था। वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बताया कि समय से पहले वेतन मिलने से राज्य कर्मी भक्ति और उल्लास के साथ पर्व त्योहार मना सकेंगे। दो सालों में कोरोना से ऐसा नहीं हो पा रहा था, ऐसे में राज्य के लोग त्योहार सही तरीके से नहीं मना पाए हैं। इस साल सरकार लोगों को त्योहार मनाने में कोई आर्थिक परेशानी न हो, इसके लिए समय से पूर्व वेतन निर्गत करने का फैसला लिया गया है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार से अब उड़ान होगी सस्ती। सरकार ने टरबाइन फ्यूल पर वेट दर घटाकर किया चार प्रतिशत। जी बिहार सरकार ने विमानों की आवाजाही को बढ़ाने के लिए वेट दरों में भारी मात्रा में कमी की है। राज्य कैबिनेट ने गया हवाई अड्डा एविएशन टरबाइन फ्यूल पर लगने वाले वेट की दर को उनतीस प्रतिशत से घटाकर चार प्रतिशत करने की स्वीकृति दी है। इस निर्णय से गया हवाई अड्डा पर सस्ता एविएशन टरबाइन फ्यूल मिलने से न केवल विमानों की संख्या बढ़ेगी, बल्कि इससे ईंधन की खपत में भी वृद्धि होगी। बड़ी खबर में देखिए, लोकसभा चुनाव 2024 में सीएम नीतीश कुमार को झंझारपुर से प्रत्याशी बनाने का प्रस्ताव। जी मधुबनी जिला जदयू की बैठक गुरुवार को स्थानीय कार्यालय में हुई। इसमें मधुबनी ज़िले के झंझारपुर लोकसभा क्षेत्र से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को प्रत्याशी बनाने का प्रस्ताव पारित किया गया। बैठक में पूर्व विधान पार्षद और जदयू के वरिष्ठ नेता प्रोफेसर विनोद कुमार सिंह ने कहा कि शीघ्र ही ज़िले से पार्टी का एक प्रतिनिधिमंडल पटना पहुंचकर जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष और प्रदेश अध्यक्ष से मिलकर इस प्रस्ताव को अवगत कराएगा। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में लिंग अनुपात में बड़ी गिरावट। पाँच साल पहले प्रति हज़ार लड़कों पर नौ सौ चौंतीस बेटियाँ थी, अब घटकर 908 हो गई है। जब बिहार राज्य आज भी विसंगति से जूझ रहा है, हमारे बच्चों का लिंग अनुपात चिंताजनक अनुपात में गिरा है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे पाँच के आंकड़ों के ही परिदृश्य परस रहे हैं। सर्वाधिक गिरावट मुजफ्फरपुर में है। यह चाइल्ड सेक्स रेशियो नौ सौ तीस से गिरकर छह सौ पचासी पर पहुँच गया है। राज्य का औसत बीते पाँच वर्षों में छब्बीस अंक घटा है। पाँच साल पहले यह नौ सौ चौंतीस था, जो अब घटकर 908 हो गया है। अब रिपोर्ट में यह खुलासे के बाद सरकार ने लैंगिक संवेदनशीलता पर हाई लेवल मीटिंग बुलाई है। बड़ी खबर, नीतीश सरकार ने बिहार विशेष सर्वेक्षण और बंदोबस्त का काम नवंबर 2024 तक पूरा करने का आदेश दिया। जी राज्य में चल रहे बिहार विशेष सर्वेक्षण और बंदोबस्ती कार्य 2024 के नवंबर तक पूरा कर लिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने पदाधिकारियों को इस कार्य में तेज़ी लाने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि साठ प्रतिशत से अधिक अपराध भूमि विवाद के कारण होते हैं। सर्वेक्षण और बंदोबस्ती कार्य पूरा होने से भूमि विवादों में कमी आएगी।
समाज में अशांति साबित होगी। मुख्यमंत्री ने गुरुवार को एक अन्य मार्ग स्थित संकल्प में राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अंतर्गत विशेष सर्वेक्षण एवं बंदोबस्त कार्य की समीक्षा की और कई निर्देश पदाधिकारियों को दिए हैं। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।